नमस्कार दोस्वों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्वों केशे हैं आप शबी उम्मिद करते हैं कि वगवान भोलेनात के शिर्बाश शी आप शबी बहुत ये अच्छे होंगी अपने जूनकाल में शुहस्त होंगी दोस्वों हम आप शबी को बता दें कि आज शाम शी आप शबी के जूनकाल में होने वाले हैं बहुती बड़े अद्बुत चमतकार जिहां दोस्वों और ये चमतकार होने शी कोई भी इंसान रोक नहीं शकता दोस्वों आप इन्हें खुद ही रोक शकते हैं तो दोस्वों इसलिए आज के इस वीडियो को आप भूल कर भी मिशना करें अगर आप चाहते हैं कि वगवान भूलिनात का यह चमतकार आपके आफों के शामनी हो आपका जीवन देखते ही देखते बदल जाए तो दोस्तों आज के इस वीडियो को आप भूल कर भी मिशना करें और दोस्तो जानकर आप शिविके होस उड़ जाएंगे रॉंक्टे खड़े हो जाएंगे कि दोस्व इस वीडियो में हम आपको कुछ यह सचाई भी बताएंगे जिनसे बगवान भुलिनात आप शिविके जुनकाल में बड़े ही चमतकार करने वाले हैं तो दोस्व इनके पीछे क्या र हैं दोस्व इन शिविक की महतपुन जनकारी आप शिविक को परदान करने वाले हैं तो दोस्व आज का यह वीडियो का कन कन आप शिविके लिए बहुत जादा महतपुन शाबित होने वाले हैं आपकी जुनकाल के शबशे बड़े महतपुन फैसले होने वाले हैं तो दोस दोस्तों कमेंट बॉक्ष में शच्चे मन सच्चे हिर्दे भाव शीव हर हर महादेव जरूर लिखेगा दोस्तों बगवान भुलनाद शिव शंकर जी का शिम शिवाद आप शिवी को प्राप्त होगा जो उनकाल की आर्थिक तंग्या आप शिवी के शिमाप्त हो जाएंगे जी हाँ दोस्तों तो आई दोस्तों बात करते हैं शुरुआत करते हैं एक बहुती अच्छे ग्यांशी बहुती परम ग्यांशी जो कि दोस्तों करम से जुड़ा है और दोस्तों इस कल्यूग में हर एक इंशान को कर्म को शिवकार करना चाहिए दोस्तों बहुत शारिशी लोग होते हैं जो यह बात नहीं जानते हैं या फिर जानते हैं तो उनसे अंजान हो जाते हैं कि कर्म से कुछ नहीं होता हम जो करते हैं उनका विप्रित होता है हम अच्छा करते हैं तो हमारा बुरा ही होता है लेकिन उन्हें शबर नहीं रहता कि आकिर हमारे कर्मों का फल कभ मिलने वाले है जी हां दोस्तों तो कहने का तात पर यह है कि कर्म से जुड़ा यह ज्यान तोहा आपका कर्म है अगर आपका कर्म बहुत ही ज्यादा पीरियो शुद्ध और शंपन है तो दोस्व एकीन माने आपको शक्ति इसलिए पैर गए पैड के पास फल तोड़ने पैर तो फल तोड़ने शक्ति इसलिए हाथों ने फल तोड़े और मुह ने फल खाए और वो फल गए पेट में आप देखिए जिसने देखा वो गया नहीं जो गया उसने तोड़ा नहीं जिसने तोड़ा उसने खाया नह कि वो पेट में चला गया और जब माली ने देखा तो डंडे पड़े पीट पर जिसकी कोई गलती नहीं थी लेकिन जब डंडे पड़े पीट पर तो आंशु निकल गए आँखों में क्योंकि शबसे पहले फल देखा था आँखों नहीं जी हाँ दोस्तों तो कर्म का शिधान बस यही है कि आप जो करेंगे जैसा करेंगे वेशा ही आपको प्राप्त होगा इसलिए कभी भी इन बातों में अन्विश्वास मत किजिएगा कि कर्म से कुछ नहीं होते अच्छे कर्म करने वालों को बुरा फल मिलता है यह बात आप आ दोस्तों आज का यह प्रम ज्यान अगर आपको शमझ में आई हो इनमें शच्चा ही लगी हो तो दोस्तों वीडियो को एक प्यारा श्र लाइक जरूर ही किजेगा और दोस्तों इनके लिए कमेंट बॉक्ष में लिए जैस रिकेशना राधी राधी तो आई दोस्तों से के शाद बात करते हैं कि आज शाम से आप शिपी की जुनकाल में भगवान भूले नात के शिरबाश्य कौन से बड़े बदला होने वाले हैं आपको क्या करना है और दोस्तों कौन से कारे आपको नहीं करना है दोस्तों बहुत ही गहरी जानकारी के बारे में आगे हम बात करने अपने जुनकाल के हरेक हुआ कारे करता है जो इंशान कर सकता है और दोसों आप भी अपने जुनकाल में पिछले कईश में से बहुत ही जादा मेहनत कर रहे हैं जिनका प्रिणाम भी आपको मिल रहा है लेकिन दोसों बहुत शारेशे कारे हैं जो आपके संपन नहीं हुए है जी हाँ दोस्तों और दोस्तों उन्में आप महाई सोते हैं कभी कभी इश्वर से नाराज हो जाते हैं लेकिन दोस्तों हम आप शुबी को यह बात पताना चाहेंगे कि जितना आपको इश्वर ने दिया है वे आपके लिए काफी है पर शरत एक आपको उसकी मोल को समझना है जी हाँ दोस्तों अगर आप इश्वर के दिये इस मोल को शमज जाएंगे तो दोस्तों यकीन मानिए खुशी के आँशू आपके आँखों से आएंगे और आप भी कहेंगे कि हे इश्वर हमने आप पर शक किया हमें मा के जिये हमें चमा के जिये जी हाँ दोस्तों और कुछ यह से ही प्रकिर्टी के निर्मान घटना के निर्मान कुछ यह से ही चमतकार आशी आप शिवर के जुनकाल में होने वाले हैं जी हाँ दोस्तों क्योंको दोस्तों यह आश्य में से आप शिवी की जुनकाल में बहुती बहतर फल दे रहे थे लेकिन दोस्तों साथ आप शिवी की जुनकाल में अब शिवी नाम का शिवीयोग कर निर्मान हुआ है जिन के कारण से दोस्तों आप शिवी की जुनकाल में बलके शाथ साथ अब आपको इश्वर का एशा शमर्थन मिलेगा कि दोस्तों आपके शारे रास्ते खूलेंगे जी हम दोस्तों पहले बगवान शुनिदेव करम के देवता आपको बहुत शारे रास्ते दिखाए हैं जिन में दोस्तों आपने कारी किये हैं बहुत शारे लोगों ने नया कार शुरू किया है लेकिन दोस्तों अब आपका हुआ दौर आया है क्योंकि शिव नाम का शिवयोग अब आप स्पीके परिव्य जिन के अनुशार दोस्व आपको बहुत शालेशी सोचने कि मस्तिक्च में आने वाले हैं जिनके कारण दोस्तों आपके जो शुखलता की उल्चाई है वह बढ़ने वाला है जी हाँ दोस्तों और दोस्तों निमें आपको कुछ बातों का ध्यान रखना भी बहुत ही ज्यादा आउश्य होंगे वरना दोस्तों ये गरहों का जो सुखल है इनका वुप्रित आप शिवी को फ्राप्त हो जाएगा जी हाँ दोसों तो दोस्तों कौन शी बातों को अब आपको धियान रखना है शब्षे पहले दोसों आपको हम वह बात बताते हैं दोस्तों आप शिवी को बता दें कि इस वर सभी के जिवनकाल में परशन नहीं होते हैं जिनके लेकिन दोस्तों आपके जो दिल है उनमें कभी इश्वर के प्रती गलत भावना नहीं है आप हमेश्वाश इश्वर के उपर विश्वास रखते आए हैं और दोस्तों यही कारण है यही जो आपका भाव है इश्वर को आपकी तरफ लाया है और इश्वर भी आपको एक नए मौके दिये हैं एक वार फिर मौका दिया है तो दोस्तों यहाँ मौका को आपको अब आपको नहीं छोड़ना है और दोस्तों फिर शिवर आपको अपने जो उनकी एक नई शिरुवात करनी है तो दोस्तों जिवन की नई शिरुवात करने के लिए आपको कौन शिविश्य बातों का ध्यान रखना है तो दोस्तों सबसे पहले आप शिवी को बदा दी कि आज यही अब आपको अपने जुनकाल में कुछ बातों का ध्यान अकना है दोस्तों सरव पर्थम यहाँ बात है कि कभी भी आजशी है अपने जुनकाल में अपने मुक्षे आपको विश्य सब्दों का परियोग नहीं करना है जो कि दोस्तों आपके हित के लिए ना हो जिहां दोसों विशिष शब्दों का परियोग नहीं करना है जो कि दुसरों को चल पहुँचाए, दुसरों को तकलीफ दे जिहां दोसों, इनसे हमेशा मंगल खराब होता है, और दोसों मंगल के प्रभावशी आपके कारी बिगड़ जाते हैं जियां दोस्तों जो कारे आप कर रहे हैं वा कारे भी ध्वास्थ हो जाता है और दोस्तों जिन चित्रों में आपने पेशा इन्विश्ट किया है दोस्तों उनमें आपको घाटा लग जाता है तो दोस्तों अब से आपको अपने जुनकाल में इसी सब्दों का बश परियूग नहीं नहीं करना है, दोसरों, आपको एक बात बता दें, कि कल्यूग में पहुर्श आजले लो ग्योग की सम्ता सोचने की सम्ता अलग होती है, लेकिन दोसरों, हमाप श्विक को बता दें कि हम कुछ भी सोचले, इशुवर हमारे उपर एक ही चुँश सोचते हैं, वो है हमार भाव जिया दोस्तों भाव शेही कर्म परकट होता है और दोस्तों वही कर्म शे इश्वर हमें हमारी शिफलताओं का फल देता है हमारे कर्मों का फल देता है जिया दोस्तों जब भी आपकी शिक्यों शम्मान दे तो दोस्तों आपको उन्हें दिल से सम्मान देना है जिया द दोस्तों, अगर आप पेशा खर्च कर रहे हैं, तो दोस्तों इस बात का धान रखें, कि या पेशा खर्च करना जरूरी है या फिर नहीं, दोस्तों बिना सुचे समझे, पेशे को खर्च कर देना, या फिर लपरवाही शेकारी करना, दोस्तों इनसे माता लक्षमी प्रशनन जाता है जहांसे व्यक्ति को लगता है कि अब हम गभी उपर referee शोमच कर याल पाको पेशे का घर्श करना है पेशे को कहीं पर सताप करने के लिए आपको इश्वर से जुड़ना है इश्वर का शात रहना है इश्वर से हमेशा फ्रातना करना है कि है इश्वर हमें शमा कीजिए अपने आप जिनें भी मानते हैं जिस भी देवता को मानते हैं उनका नाम लेकर अपने आखों के जो पलग है उन्हें ब इश्वर से शिदा जुड़ जाता है जिहां दोस्तों वहष्व में आपकी मन की ध्वने इश्वर के पास जाती है तो दोस्तों सुबा के तीन से पांच बजे के बीर उठकर आपको इश्क्रिया को करना है जिहां दोस्तों ध्यान रहें दोस्तों शुबा उठकर आपको नहा दोके तैयार होना है और दोसों इस अध्यान में लगना है इश्वर का जो है अश्मरन करना है इश्वर को जागरित करने के लिए आपको अपने जुनकाल में अपने गलतियों को इश्वकार करनी है और दोसों इश्वर्षी प्रातना करना है कि है इश्वर हमसे जो भी भूल हुई है हमसे जो भी गलती हुई है उन्हें छमा किजिए आशे हम आपके शरण में आना चाहते हैं जी हाँ दोसों इश्वर्षी हमेशा अपने गलत्यों को शुकार करने के बाद कहें कि है इश्वर्ष अब हमें आगे चलने की रास्ता देजी हम आप में खुद को शमर्पि कि कुछ उपाय आपको करना है जैसे के दोस्तों माता लक्ष्मी को मजबुत करने के लिए आपको शुकरवार की दिन गाहित्री मंत्र का पाट करना है माता लक्ष्मी का हार्ती करना है और दोस्तों ध्यान रखें कि जब भी आप हार्ती करते हैं दोस्तों जब भी आप उन लाल पुष्प अर्पित करके दूर्चे बनी मिठाई का भोग लगाना है इनसे दोस्तों आपको जो भी धनलाप में दिखतें आ रही है उनमें फिर शे आपका धनलाप होना शुरू हो जाएगा काले मिर्श के पांच दाने अपने शिर पर से शाद बार घुमा कर चार दाने को चार दिशाओं में फैंक दें तथा पांच में दाने को आकास की और अकास की और उचाल दें दोस्तों यह उपाई करने शी अचानक शे धनलाप होगा और वेकुंड में बेठी हरी शुवर का आपको आशिरवात प्राप्त होगा शातिशाद दोस्तों पीपल के पत्ते पर राम लिख कर तथा उश पर कोई मिशान रख कर हनमान मंदरी में चळा दें दोस्तों इश्य अवश्य धनलाप होगा शातिशाद महाबली हनमान जी भी आपशे प्रेशन होंगी शनिवार के दिन पीपल का एक अखंडित पत्ता तोड लाएं फिर उशे गंगा जल से ध गल्दी तथा दही के घोल से अपने दाएं हाथ से अनामिका उंगली द्वारा एक वर्ग के भीतर हिंग अंकित करें तस पचात धूप दीप दिखागर या पत्ता मोड कर अपने बटुए में रख लें दोसों फिर देखें आपकी जुनकाल में कभी भी पेशों की कमी नह लतियों को आप शामने शिदेख पाएंगी और केशी आपको अपने जुनकाल में अच्छा क्रावर करना है अपने कारियों को केशी जुदार नहीं है दोसों ये शबी बातों का है शास आपके अंदर होगा शातिशा दोस्तों हम आप शिभी को एक बात बता दें कि जब भ खाएंगे कोई भी किशी परकार का छल नहीं होना चाहिए इशुअर के प्रतीश दभाव होना चाहिए दोसों जो भी आप उपाई करते हैं पूरे दिल से किजीगा जिया दोसों ये नहीं कि हम कह रहे हैं तो आप कर रहे हैं दोसों उनमें आपकी सची शरदा होनी आपके धीरे धीरे करके शब शमाप्त हो जाएंगे और जो भी आपके अर्थिक तंगया है जो भी आपके जुनकाल में दुख दर्द शमश्याएं चल रहे हैं दोस्तों निस्सिती आपको उन सभी से मुक्ति मिल जाएगा और जुनकाल में आपके एक नए जीवन की शुरुआत होगी जी हाँ दोस्तों तो दोस्तों उमीद करते हैं कि आज कर यहाई वीडियो आप शबी को प्रशन आया है प्रशन आये तो दोस्तों लाइक किजिएगा शादी दोस्तों और रेशी महत्पुन जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर नाम दिल्कुल मजमार बोलिए धन्यवाद आप शबी का दिन शुब रहे